नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है 26-27 जून को होने वाली परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। UP TGT PGT को लेकर बात की जाएगी। उत्तर प्रदेश के अंदर एक नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है। उस नई शिक्षक भर्ती से B.Ed BTC दोनों को बाहर किया गया है। साथ ही साथ हम बात करेंगे shiksha sewa chayan aayog, इसके अलावा वीडियो एग्जाम असिस्टेंट प्रोफेसर के बारे में। लेकिन सारी अपडेट कवर करने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि 26-27 को एक परीक्षा होने वाली, जिसके लिए आप सभी ने भी आवेदन किया होगा। अब उसको लेकर जब आप सभी ने आवेदन किया था तो आप जानते हैं कि एक परीक्षा के लिए जब भी आप आवेदन करते हैं तो कोई ना कोई परीक्षा उसी दिन आप सभी के सामने टकरा जाती है। और यहाँ पर एक नहीं, दो नहीं, कम से कम चार चार ऐसी परीक्षाएँ देखने के लिए मिली जो कि आपस में टकराती दिखाई दी। अब इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए कई परीक्षाओं को लगातार स्थगित किया जा रहा है जो 26 और 27 को होने वाली थी। पहले सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के माध्यम से अपनी डीएलएड की सेमेस्टर परीक्षाओं को स्थगित कर दिया गया। अब उसके बाद में 26, 27, इसके अलावा 2 जुलाई को होने वाली परीक्षा को यहाँ से स्थगित कर दिया गया। अगर बात की जाए प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया राज्य विश्वविद्यालय 26-27 जून पर 2 जुलाई को होने वाली B.Ed एलएलबी, इसके अलावा बीए एलएलबी की जो परीक्षा थी उनको यहाँ पर स्थगित कर दिया गया है। यह निर्णय छात्रों की मांग पर लिया गया क्योंकि 26-27 को बीडीओ भर्ती परीक्षा भी देखने के लिए मिली थी और ये परीक्षा ज़्यादा बड़ी है किसी भी विश्वविद्यालय के माध्यम से होने वाली परीक्षा को लेकर, क्योंकि यहाँ से अभ्यर्थी सरकारी नौकरी के लिए सालों साल इंतजार करते हैं और अगर उनको इन भर्तियों से बाहर बैठना पड़ जाए तो इससे बुरा क्या ही हो सकता है। तो बीडीओ परीक्षा के चक्कर में कई ऐसी भर्तियाँ हैं जिनको मतलब कई ऐसी परीक्षाएं जिनको रद्द किया जा रहा है जो कि सही भी है। अब शायद एक आधी कोई परीक्षा होगी जो कि सेम तारीख पर देखने के लिए मिलेगी। फिलहाल ये बात हो जाती वीडियो को लेकर, साथ ही साथ 26-27 की परीक्षा के बारे में। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT exam date को लेकर, साथ ही साथ नए shiksha sewa aayog के बारे में, उसके माध्यम से होने वाली भर्तियां और असिस्टेंट प्रोफेसर को लेकर। ये तीनों अपडेट आपको एक ही साथ देखने के लिए मिलेंगी। जैसा कि आप जानते हैं कि TGT PGT को लेकर चयन बोर्ड के माध्यम से विज्ञापन जारी किया गया था, लेकिन परीक्षा नहीं हुई। असिस्टेंट प्रोफेसर को लेकर भी यहाँ से कहीं ना कहीं आयोग के माध्यम से विज्ञापन जारी किया गया, आवेदन लिए गए, same to same TGT PGT वाला ही प्रोसेस देखने के लिए मिला, लेकिन उसकी भी अभी तक परीक्षा देखने के लिए नहीं मिली। दोनों के अभ्यर्थी लगातार ये मांग करते रहे कि परीक्षाओं को करवा लिया जाए जिससे कि अभ्यर्थी किसी दूसरी भर्ती की तैयारी कर सकें, लेकिन दोनों के चेयरमैन गायब हो गए, मतलब कि इस्तीफा, माफ़ कीजिए, अपना जो समय सीमा पूरी करके चले गए, रिटायरमेंट ले लिया, और जो सदस्य थे दोनों के अंदर ख़त्म हो गए। सरकार ने दोनों में नए सदस्य नहीं भेजे।
अब वर्तमान में हालात क्या हैं वो आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। अगर बात की जाए प्रदेश के अंदर दो प्रमुख भर्ती संस्थानों के पास में कोई काम नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं कि दो कौन कौन से, एक है आप सभी का चयन बोर्ड और दूसरा है UP H E S C. अब इसको लेकर लिखा हुआ है कि प्रदेश के दो बड़े भर्ती संस्थानों के पास कोई काम नहीं है, महीनों से सब कुछ ठप हो चुका है। अगर बात की जाए यूपीएचएससी, इसके अलावा चयन बोर्ड में कोरम पूरा न हो पाने के चलते प्रतियोगी छात्रों ने सवाल उठाए हैं। बिना काम के यहाँ से वेतन भी ले रहे हैं जो बचे हुए सदस्य हैं। नीचे लिखा हुआ है कि प्रदेश की दो बड़ी भर्ती संस्थाएं उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग, इसके अलावा माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के पास में एक भी काम नहीं है। इन दोनों संस्थाओं की अगर बात की जाए पिचहत्तर से अधिक कर्मचारी काम बिना काम के वेतन दिया जा रहा है। इनमें अगर बात की जाए कई स्थायी कर्मचारी हैं तो कई आउटसोर्सिंग के माध्यम से भी काम कर रहे हैं। प्रदेश के शासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के एक हज़ार सत्रह पदों के लिए भर्ती अगस्त 2022 में पूरी हो चुकी है, लेकिन कोरम के अभाव में भर्ती परीक्षा तिथि घोषित नहीं हो पा रही है। आयोग के अध्यक्ष का पद खाली होने के चलते सदस्यों के भी छह पद यहाँ पे खाली पड़े हुए हैं। और वर्तमान में अगर बात की जाए आयोग में तैंतीस एनडी और पाँच स्थायी कर्मचारी हैं और दो दर्जन कर्मचारी आउटसोर्सिंग पर काम कर रहे हैं और कोरम के अभाव के चलते भर्ती शुरू नहीं हो पा रही है। अन्य आवश्यक काम भी यहाँ से अटके हुए हैं, जैसे कि नीचे लिखा हुआ है। सूत्रों का कहना है कि समस्या से शासन को भी कहीं ना कहीं अवगत करवाया गया है, लेकिन वहाँ से भी कुछ भी देखने के लिए नहीं मिला। और वहाँ से जब जानकारी मिलती तो बताया जाता है कि नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन भी कहीं ना कहीं अटका हुआ है। शासन की ओर से अभी ये स्पष्ट नहीं किया जा रहा है कि जिस भर्ती का विज्ञापन हो चुका है क्या वो नए आयोग से पूरी करेगा या फिर उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से ही बढ़ाएगा। फिलहाल आयोग कामकाज पूरे तरीके से ठप पड़ा हुआ है। तो वहीं बात कर ली जाए चयन बोर्ड को लेकर, वहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हाल है। चयन बोर्ड का हाल ये है कि शासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में TGT PGT के लिए चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर विज्ञापन निकाला गया था। अगस्त 2022 के अंदर आवेदन पूरे हो गए थे और आवेदन पूरे हो जाने के बाद में सदस्यों की कमी के चलते वहाँ पर भी भर्ती प्रक्रिया पूरे तरीके से बंद हो गई और जो चेयरमैन थे वो रिटायरमेंट लेकर चले गए। अब ऐसे में छात्रों का कहना ये है कि वहाँ बचे हुए कर्मचारी जो बैठे हुए हैं इतने दिनों से, जिसमें तेरह स्थायी हैं और पैंतीस कर्मचारी आउटसोर्सिंग पे काम कर रहे हैं, उनको बेवजह वेतन दिया जा रहा है, क्योंकि ना तो यहाँ पे अध्यक्ष हो ना ही यहाँ पे कोई भर्ती पूरी कराने के लिए कोई काम हो रहा है, चाहे वो चयन बोर्ड हो या फिर इसके अलावा पुराना यूपीएचएससी जिसके माध्यम से असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती परीक्षा पूरी करवानी है। और ये बात पूरे तरीके से सत्य है कि इसको लेकर जो आप सभी का विज्ञापन जारी किया गया है, चाहे वो असिस्टेंट प्रोफेसर का हो या फिर TGT PGT का, इन दोनों की परीक्षाएं आप सभी को नए शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से ही देखने के लिए मिलेंगी। लेकिन सवाल वहीं आकर खड़ा हो जाता है कि नए शिक्षा सेवा आयोग को पूरे तरीके से बनने में अभी समय है। जैसा कि आप जानते हैं कि जून का महीना शायद निकल जाएगा और जुलाई में आप सभी को नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर अपडेट देखने के लिए मिलेगी और उसके बाद ये परीक्षाएं हो पाएंगी। तो TGT PGT इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी अपनी तैयारी लगातार करते रहें।
क्योंकि आयोग के बनते ही परीक्षा तो करवा ली जाएगी, लेकिन अभी आयोग कब तक बनेगा इसके लिए ऑफिशियल तौर पर सरकार ने घोषणा नहीं की है, जो भी जानकारियाँ समाचार पत्रों में है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के माध्यम से एक नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है और उसके आवेदन भी शुरू हो गए हैं, लेकिन उस शिक्षक भर्ती के अंदर B.Ed BTC करने वाले अभ्यर्थी दोनों को बाहर किया गया, यानी कि वो आवेदन नहीं कर सकते हैं। और ऐसा पहले भी एक भर्ती के अंदर देखने के लिए मिला था। सरकार किस तरीके से भर्तियां करती है कभी समझ में नहीं आ पाता है। बीएड और बीटीसी करने वाले हमारे पास लाखों की संख्या में घर पे बेरोजगार बैठे हुए हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन अगर आपको कोई भी भर्ती निकालनी हो तो नए छात्रों को मौका देना चाहिए, बजाय आप ऐसे शिक्षकों को मौका देते हैं जो पहले से रिटायर हो चुके हैं। और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ अटल आवासीय विद्यालयों को लेकर। उत्तर प्रदेश के अंदर अटल आवासीय विद्यालय में हर विद्यालय में ग्यारह अध्यापक देखने के लिए मिलेंगे और इसका जो इंटरव्यू वो खत्म शुरू हो चुका है। प्रदेश के सभी अठारह मंडलों में प्रधानाचार्य तो नियुक्त कर दिए गए हैं, लेकिन अभी तक शिक्षकों की जो तैनाती है वो देखने के लिए नहीं मिली थी। इसके लिए सेवानिवृत्त जो टीचर्स हैं उनका सहारा लिया जा रहा है, उनकी भर्ती की जा रही है। यहाँ पे आप सभी के सामने साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि जो सेवानिवृत्त टीचर हैं उनकी यहाँ पे कहीं ना कहीं भर्ती की जा रही है, जिसके लिए इंटरव्यू शुरू हो चुके हैं। अटल आवासीय 1440 सीटों के लिए आठ हज़ार एक सौ उनहत्तर बच्चे प्रवेश दिया जाए दिए गए हैं। प्रत्येक विद्यालय में 80 सीटें हैं, जिनमें से 40-40 छात्राएं जो छात्र छात्राएं रखी गई हैं। प्रमुख सचिव अगर बात की जाए दुर्गा शंकर मिश्रा ने बैठक लेकर कहा कि विद्यालय सत्र शुभारंभ की भव्य तैयारियां करें। सीएम जुलाई में किसी भी दिन इसका शुभारंभ कर सकते हैं। दरअसल इन विद्यालयों में अन्य विद्यालयों से प्रधानाचार्यों को भेजकर तैनाती कर दी गई है। अभी तक टीचर्स की तैनाती नहीं हुई थी, जिसको लेकर उन्होंने यहाँ से आदेश दे दिया है। और फिलहाल सेवानिवृत्त जो भी टीचर हैं उनको यहाँ पर तैनात किया जा रहा है और जो B.Ed BTC करने वाले अभ्यर्थी हैं उनको घर बिठाया जा रहा है। ये सरकार की नीति है। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.